लोकसभा चुनाव 2024 के लिए Akhilesh Yadav ने जिस तरीके से पीडीए का फॉर्मूला निकाला, यानी कि पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक, उनके कभी साथ रहने वाले RLD के प्रमुख यानी कि जयंत चौधरी अब एनडीए में चले गए हैं और एनडीए में जाने के बाद 80 लोकसभा सीटों में से एनडीए में उन्हें दो सीट मिल गई है, यानी कि बिजनौर और बागपत। और इनमें उन्होंने जो उम्मीदवार उतारे हैं वो कुछ उनके नए फॉर्मूले पर आधारित है। अब उनका नया फॉर्मूला क्या है? JGD, यानी कि जाट, गुर्जर और दलित। ये फॉर्मूला कैसे बना, इसके पीछे पूरा आ, कह, कह सकते कि इसके पीछे का समीकरण क्या है, ये जानना भी जरूरी हो जाता है, क्योंकि जयंत चौधरी ने काफी सोच समझकर उम्मीदवारों का चयन किया है। बागपत से उन्होंने राजकुमार सांगवान को उतारा है, जो कि जाट नेता है और काफी बड़े नेता माने जाते हैं। इसके अलावा उन्होंने बिजनौर से चंदन चौधरी को मैदान में उतारा है, क्योंकि वो भी कहा जाता है कि वो गुर्जर समुदाय से आते हैं और काफी जाने माने नेता है। और इसके अलावा विधान परिषद के लिए उन्होंने योगेश चौधरी को मैदान में उतारा है, जो कि कह सकते हैं कि वो भी जाट समुदाय से आते हैं और काफी करीबी माने जाते हैं जयंत चौधरी के। इसके अलावा यूपी कैबिनेट में भी, क्योंकि अब वो एनडीए में आए हैं तो उनको एनडीए की तरफ से एक और ऑफर मिला, यूपी कैबिनेट में एक जगह मिल गई। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि अनिल कुमार को मंत्री बनाया जा सकता है, जो कि दलित समुदाय से आते हैं। अब यहाँ खास चीज ये है कि जयंत चौधरी तो जाटों के नेता माने ही जाते हैं, जाट और गुर्जर उनका हमेशा पश्चिमी यूपी में फोकस रहा है, लेकिन मुस्लिम से इस बार वो लोग किनारा करते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि कहा जा रहा है क्योंकि वो भी ये चीज मान चुके हैं कि जिस तरीके से वो एनडीए के साथ आए हैं तो अब मुस्लिम वोटर उनसे छिटक सकते हैं। इसीलिए अब ये नया जो फॉर्मूला उन्होंने निकाला है JGD, और इसी पर अब वो फोकस्ड है और कहा जा रहा है कि इसी पर पूरा चुनाव देखा जा सकता है। बात करें राजकुमार सांगवान की, तो वो चौधरी परिवार के करीबी नेता माने जाते हैं और लंबे वक्त से पार्टी से जुड़े हुए हैं। जमीनी और साफ सुथरी छवि के नेता के तौर पर उन्हें जाना जाता है। 2022 में सिवाल खास से सांगवान को RLD ने प्रत्याशी बनाया, लेकिन बाद में उनका टिकट काटकर सपा से आए गुलाम मोहम्मद को कैंडिडेट बना दिया गया था। टिकट कटने के बाद जाट समुदाय ने काफी विरोध किया था, लेकिन बाद में सांगवान ने पार्टी प्रत्याशी जिताने में भूमिका अदा करने का काम किया। मेरठ में छात्र राजनीति से अपनी पारी का आगाज करने वाले सांगवान को लोकसभा का टिकट देकर जयंत चौधरी ने बड़ा दांव चला है। बिजनौर लोकसभा सीट से चंदन चौहान को प्रत्याशी बनाया गया है, जो मीरापुर विधानसभा सीट से विधायक है। चंदन चौहान के दादा यूपी के डिप्टी सीएम रह चुके हैं और उनके पिता संजय चौहान विधायक और सांसद रहे हैं। चंदन चौहान गुर्जर समुदाय से आते हैं और RLD के युवा अध्यक्ष हैं। बिजनौर लोकसभा सीट पर उनके परिवार का अपना दबदबा है। चंदन चौहान अपने पिता के निधन के बाद सियासत में सक्रिय हुए और सपा को अपना राजनीतिक ठिकाना बनाया, लेकिन 2022 में RLD का दामन थाम लिया और विधायक चुने गए। अब जयंत चौधरी ने उन्हें लोकसभा का प्रत्याशी बिजनौर से बनाया है, जहां से बीएसपी के मौजूदा सांसद मलूक नागर भी RLD के टिकट के जुगत में थे।
अब बात करें योगेश चौधरी की, वो मथुरा इलाके से आते हैं, 2007 से RLD से जुड़े हुए हैं। योगेश चौधरी मथुरा की मांझ विधानसभा सीट से 2012 में चुनाव लड़े और 2017 में महज 400 वोटों से चुनाव हार गए थे। 2022 में चुनाव लड़ने के लिए नामांकन भी कर दिया था, लेकिन सपा के संजय लाठर के चुनावी मैदान में उतरने से उन्हें पीछे हटना पड़ा। ऐसे में अब जयंत चौधरी ने उन्हें एमएलसी का प्रत्याशी बनाया। योगेश चौधरी जाट समुदाय से आते हैं, RLD के वफादार नेताओं में गिने जाते हैं, जिसके चलते उन पर दांव खेला गया है। अब बात करेंगे योगी सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार में जाने वाले पुरकाजी विधायक अनिल कुमार की, जिन्हें मंत्री बनाए जाने की संभावना है। अनिल कुमार पुरकाजी से पहले चरथावल सीट से बीएसपी के विधायक रहे हैं, दलित समुदाय से आते हैं और RLD के दलित चेहरे माने जाते हैं। अनिल कुमार मूल रूप से सहारनपुर के गांव तहारपुर के रहने वाले हैं, लेकिन सियासत मुजफ्फरनगर इलाके से करते हैं। जयंत चौधरी ने अनिल को कैबिनेट का हिस्सा बनाकर सियासी संदेश देने की स्ट्रैटेजी अपनाई है, क्योंकि पश्चिमी यूपी में दलित वोटर काफी अहम और निर्णायक भूमिका में है। पश्चिमी यूपी की बात करें तो यहाँ पर पूरी जो राजनीति है वो दलित, गुर्जर, जाट और मुस्लिम वोट बैंक के इर्द गिर्द घूमती है। अब इसमें बात करें मुस्लिम वोट बैंक की, तो क्योंकि अब RLD बीजेपी के साथ आ गई है, एनडीए में शामिल हो चुकी है, तो मुस्लिम वोटर इनसे छिटक सकता है। अब इसीलिए RLD का पूरा फोकस जो है वो है गुर्जर, जाट और दलित वोट बैंक पर, क्योंकि दलित वोटर की बात करें तो कहा जाता है कि पश्चिम यूपी में लगभग 25 से 30 परसेंट वोट बैंक जो है वो दलित वोट बैंक है। वही अगर जाट की बात करें तो पूरे यूपी में भले तीन, तीन परसेंट के आसपास कहा जाता है कि इनकी संख्या है, लेकिन पश्चिमी यूपी में लगभग 20 प्रतिशत जाट समुदाय से लोग आते हैं और वही जो गुर्जर समुदाय है वो भी 2-3 परसेंट है, लेकिन इनका जो विनिंग फॉर्मूला कह सकते हैं कि इनका प्रभाव काफी ज्यादा है काफी सारी सीटों में। इसलिए पश्चिमी यूपी में जाट, गुर्जर और दलित का जो कॉम्बिनेशन है वो जयंत चौधरी को पता है कि ये काम आ सकता है और इसी आ, सोच के साथ वो आगे बढ़ रहे हैं। इसीलिए उन्होंने जिस तरीके से कैंडिडेट उतारे हैं और जिस तरीके से उन्होंने योगी कैबिनेट में अपना दलित चेहरा भेजने की आ, कोशिश की है, इससे साफ संकेत मिल रहा है कि वो 2024 के चुनाव में किंगमेकर बनने की भूमिका निभा सकते हैं और निभाना चाहते हैं। अब हालांकि देखना होगा कि वो इस फॉर्मूले को अपनाकर किंगमेकर बनते हैं या नहीं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24।